यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए कौन सा उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो डायनेमो का। नेक्स्ट आएंगे, विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए नाम क्या है? लाउड स्पीकर हो जाएगा। आएंगे, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण का नाम बताएं, तो सोलर सेल। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण का क्या नाम है? तो मोटर, विद्युत मोटर हो जाएगा। और आते हैं नेक्स्ट, विद्युत को प्रकाश एवं ऊष्मा में ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण का क्या नाम है? तो विद्युत बल्ब हो जाएगा। और नेक्स्ट आएंगे, रसायन ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण का नाम क्या है? तो विद्युत सेल। और विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण का नाम तो ट्यूबलाइट हो जाएगा। अगला चलते हैं, ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण का नाम माइक्रोफोन है ना, और हमने डिस्कस किया भी था पिछले वीडियो में। और रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला, देखिए रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित करने का तो मोमबत्ती है, ये याद रखना, ठीक है ना। यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण का सितार है, यांत्रिक से ध्वनि ऊर्जा। अब जान लेते हैं औषधि, उनके स्रोत। कुनैन किससे प्राप्त किया जाता है? तो सिनकोना की छाल से। निकोटिन किससे प्राप्त होता है, किया जाता है? तो तंबाकू से। कैफीन, कैफीन एल्कलाइड किससे प्राप्त किया जाता है बताएं? एल्कलाइड किससे प्राप्त? चाय, कॉफ़ी, ठीक है ना। हीरोइन, मार्फिन, कोडिन किससे प्राप्त किया जाता है? तो अफीम से। एस्पिरिन किससे प्राप्त किया जाता है? एस्पिरिन तो हो जाएगा विलो। और नेक्स्ट आएंगे, कोकीन किससे प्राप्त किया जाता है? तो इरिथ्रोजाइलोन कोक, जो कि जिसे आकवन कहते हैं, ठीक है ना। अब जान लेते हैं महत्वपूर्ण आविष्कार, ठीक है। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने किया। प्रोटॉन की खोज किसने किया? तो गोल्डस्टीन। न्यूट्रॉन की खोज किसने किया? तो जेम्स चैडविक। नेक्स्ट आएंगे, नाभिक की खोज तो रदरफोर्ड ने ही किया था। डायनेमो की खोज माइकल फैराडे। परमाणु सिद्धांत की खोज किसने किया था? तो जॉन डाल्टन ने, ठीक है ना। अच्छा, रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी? तो हेनरी बेकरेल। अच्छा, रेडियम की खोज तो मैडम क्यूरी, बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में यही आता है, ठीक है। तो चलो याद करते हैं और याद करके, अच्छा डायनामाइट की खोज अल्फ्रेड नोबेल, ठीक है ना। पीएच स्केल की खोज किसने किया? तो एसपी सोरेनसन ने। हाइड्रोजन की खोज तो हेनरिक कैवेंडिश ने। नाइट्रोजन की खोज किसने की? तो रदरफोर्ड ने, ठीक है। ऑक्सीजन की सीले और प्रिस्टले, ऑक्सीजन की खोज बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है आगे, तो जरूर। आखिरी गैस आर्गन की खोज किसने किया? तो रैमजे और रेले ने।
अब थोरियम पंद्रह नंबर देखेंगे, ठीक है, हर topic से हम दस दस पंद्रह बीस बीस क्वेश्चन ले रहे हैं जो topic बाय topic है, ठीक है, मिक्स नहीं है। तो थोरियम की खोज किसने की? तो बर्जीलियस ने। टेलीविज़न की खोज तो जे एल बेयर्ड ने। बैरोमीटर की खोज टेरेसेली ने, ठीक है ना। अच्छा, रेल इंजन की खोज किसने की? तो जॉर्ज स्टीफेंसन ने। ग्रामाफोन की खोज किसने किया? तो एडिसन ने, ग्रामाफोन। दूरबीन की खोज गैलीलियो ने, दूरबीन की खोज गैलीलियो ने। भाप इंजन का आविष्कार जेम्स वाट। विद्युत चुम्बकीय प्रेरण की खोज फैराडे ने किया। एक्स किरण की खोज किसने की? तो रोंटजन ने किया। और लघु गणक की खोज जॉन नेपियर ने किया। तो याद हुए आप लोगों को। तो और देख लेते हैं कुछ topic. प्रमुख उद्योगों में प्रयुक्त उत्प्रेरक जान लेते हैं। अब चलो ओपन करते हैं। अमोनिया गैस उद्योगों में प्रयोग होने वाला उत्प्रेरक उत्प्रेरक लोहे का चूर्ण होता है। अच्छा, क्लोरीन गैस में प्रयोग होने वाला उत्प्रेरक क्यूप्रिक क्लोराइड। वनस्पति तेल उद्योग में प्रयोग होने वाला उत्प्रेरक निकिन है। चलते हैं नेक्स्ट आएंगे। और वनस्पति बताया आप लोगों, अल्कोहल उद्योग में प्रयोग होने वाला उत्प्रेरक गर्म एलुमिना है इसमें, ठीक है। अब जान लेते हैं मिश्र धातुओं एवं उनके घटक। पीतल के घटक तांबा और जस्ता। पिताजी बताया था आप लोगों को, जीके में हमने डिस्कस किया था पिछले वीडियो में, ठीक है, कई topic. और नेक्स्ट आएंगे कांसा के घटक तांबा और टिन, स्टेनलेस स्टील का घटक क्रोमियम तथा निकल। स्टील धातु के घटक तो लोहा तथा कार्बन है। डच धातु के घटक, देखो डच, ठीक है ना, डच, डच है ना, तो डच का क्या हो जाएगा? तांबा और जस्ता। बेल धातु के घटक तांबा तथा टिन। गन धातु के घटक तांबा और टिन जस्ता। देखो गन जो धातु होता है ना, तीन प्रकार का, देखिए तांबा, टिन और जस्ता भी होता है। जर्मन सिल्वर के घटक तांबा, जस्ता, निकल होता है जर्मन में, ठीक है ना। तांबा टिन तो अक्सर होता है और जस्ता और निकल में डिफरेंट होता रहता है। टाका सोल्डर टिन तथा सीसा, ठीक है, इसका धुआं बहुत ख़राब होता है और अस्थमा की रोग हो जाता है इसमें धुआं का। अच्छा, मोनल मेटक के घटक तांबा, लोहा, निकल। मुद्रा धातु के घटक तांबा, टिन, फास्फोरस। कृत्रिम सोना के घटक तांबा और एल्यूमिनियम। सोल्डर के घटक लेड तथा टिन, ठीक है ना, सोल्डर इसे टाका बोलते हैं, इसका टाका लेड और टिन। अच्छा, देखते हैं डुरालुमिन के घटक एल्युमिनियम तथा तांबा है। रोल्ड गोल्ड के कॉपर एल्युमिनियम। बुट्स धातु के घटक सीसा, विस्मत, टिन, कैडमियम। नाइक्रोम के घटक निकल, लोहा और क्रोमियम मैग्नीज। अच्छा, जंग रोधी इस्पात घटक लोहा, क्रोमियम, निकल, कार्बन, ठीक है ना। तो याद हुए आप लोगों को इतने topic. तो चलो और देख लेते हैं इसमें कौन सा अच्छा topic है। चलो प्रमुख विटामिनों के रासायनिक नाम जान लेते हैं, ठीक है। विटामिन ए के रासायनिक नाम क्या है? तो रेटिनॉल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो हम topic का topic by topic cover कर रहे हैं, इससे आप लोगों को ये आराम रहेगा कि जितने प्रश्न इंपॉर्टेंट है वही प्रश्न आप लोगों को हम पढ़ा रहे हैं, ठीक है ना। तो वीडियो को ज़रूर देखा करिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करो ताकि वो भी लाभ उठा सकें। कोई फीस चार्जेस नहीं है। मैथ आप लोग देख सकते हैं इतने अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ जीएस जी के देखें आप लोग करंट अफेयर्स, ऐसा आप लोग कभी पढ़ा नहीं होगा कि सिर्फ 20 मिनट में पाँच छः सौ क्वेश्चन का एक वीडियो प्राप्त है, जो कि इतना बेसिक से हमने कॉन्सेप्ट मैप के माध्यम से डिस्कस किया है, तो ज़रूर देखें। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो रेटिनॉल 1913 है। और हाँ, कोई चार्जेस नहीं है, कोई वीडियो में भी नहीं है, ठीक है ना, तो ज़रूर देखें, फ्री वीडियो है ये। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? तो थायमिन है, जो कि 1990। विटामिन बी टू का रासायनिक, ठीक है, तो राइबोफ्लाविन, जो कि 1920 है। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? तो उन्नीस सौ उनतालीस है, जो कि नियासिन कहते हैं, ठीक है। और जो कि इम्पोर्टेंट इसमें सबसे ज़्यादा तो ए है, जो कि विटामिन ए सबसे ज़्यादा है, और बी वन भी है, ठीक है। और विटामिन बी फाइव तो क्या हो जाएगा? पेंटोथेनिक अम्ल, जो कि उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? तो पायरिडॉक्सिन, जो कि उन्नीस सौ चौंतीस। विटामिन बी सेवन का रासायनिक जो कि बायोटिन है, जो कि उन्नीस सौ इकतीस। विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? तो साइनोक्लो साइनो कोबालमिन, ठीक है ना, कोबालामिन है। और विटामिन सी का रासायनिक तो एस्कॉर्बिक अम्ल, जो कि उन्नीस सौ बीस, एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्सिफेरॉल, जो कि उन्नीस सौ बीस है। चलते हैं अगला, चलते हैं भाई। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो टोकोफेरॉल उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में, ठीक है। और विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? तो फिलोक्विनोन, जो कि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में आविष्कार किया गया था। तो विटामिन ई जरूर याद रखें, टोकोफेरॉल और डी का कैल्सिफेरॉल बहुत इम्पोर्टेंट है, और सी का एस्कॉर्बिक अम्ल, ठीक है। तो इतने याद रखें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट, अब जान लेते हैं विटामिन की कमी से होने वाले रोग। चलो चलते हैं। विटामिन ए की कमी से होने वाले रोग जो कि रतौंधी होता है, और विटामिन बी वन की कमी से होने वाले रोग बेरी बेरी होता है। विटामिन बी टू की कमी से होने वाले रोग कौन सा होता है? किलोसोस, जो कि त्वचा का फटना हो जाता है, त्वचा फटने लगता है, ठीक है ना।
और विटामिन बी थ्री की कमी से होने वाले रोग, जो कि मंद बुद्धि, बालों का, ठीक है ना, सफ़ेद सफ़ेद हो जाना। अच्छा, विटामिन बी फाइव का होने वाला, जो कि क्या हो जाता है, प्लाग्रा, जो कि त्वचा दाद। विटामिन बी सिक्स की कमी से होने वाले रोग, एनीमिया, जो कि चर्म रोग हो जाता है सिक्स की कमी से, ठीक है। ये अगर शरीर में कमी ना होना तो कोई रोग नहीं हो सकता। कोई अगर, ठीक है ना, विटामिन ए ले रहा है और सी का ध्यान नहीं दे रहा है, और सी ले रहा है तो डी का ध्यान नहीं दे रहा है, तो प्रॉब्लम तो होंगी ही भाई, है ना। तो सेवन की कमी से लकवा, शरीर में दर्द, ठीक है। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होने वाले रोग, रक्त क्षीणता, पांडु रोग हो जाता है। और सी की कमी से होने वाले, जो कि एस्कर्बिक, मसूड़ों का फूलना या सूजना, दर्द होना ना, सब एस्कर्बिक पे आता है। और डी का जैसे कि हड्डियों का एक मांस, हड्डियाँ से रिलेटेड, जैसे रिकेटस, ठीक है, नास्टी, पोमलेसिया। और विटामिन डी किससे प्राप्त होती है, जो कि धूप जरूर लेना चाहिए, मॉर्निंग में एक घंटा कम से कम धूप में ही रहना चाहिए, आधे घंटे के कम से कम। और विटामिन ई कमी से होने वाले नपुंसकता, जो कि प्रॉब्लम, ठीक है ना, यही बाध्यता होती है। विटामिन के की कमी से होने वाला रोग, रक्त का थक्का न जमना, न बनना। तो आप लोगों ने देखा इम्पोर्टेंट कम से कम डेढ़ सौ प्रश्न हो गए हैं, सौ डेढ़ सौ लगभग बीच में। तो हर topic में हमने cover किए हैं, तो ज़रूर देखें। और एक ही वीडियो में आप लोगों को छः सात से भी topic cover हो रहे हैं, तो ज़रूर देखें, ठीक है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स आज शाम को आप लोगों को मैथ का वीडियो ज़रूर मिले, मैथ या रीजनिंग का वीडियो ज़रूर मिलेगा आपको, ठीक है। तो देखें।